नमस्कार, मैं हूँ विवेक त्रिपाठी। महान विभूतियों के किस्से और कहानियाँ तो हमने बहुत सुनी हैं, लेकिन ये कहानी शायद नहीं सुनी। बात उन दिनों की है जब लाल बहादुर शास्त्री रेल मंत्री हुआ करते थे। मुगल सराय में उनकी एक सभा का आयोजन हुआ था। वो वहाँ संबोधन के लिए पहुँचे थे। बेटे के आने की बात उनकी माँ को जब पता चली तो वो सभा स्थल पर ही उनसे मिलने पहुँच गई। उनकी माँ को ये नहीं पता था कि उनका बेटा रेल मंत्री है। वो जानती थी कि लाल बहादुर एक रेलकर्मी है, छोटी सी नौकरी करते हैं। सभा स्थल पर पुराने कपड़ों में बूढ़ी महिला को देखकर सुरक्षा गार्डों ने रोक दिया और पूछा, किससे मिलना है आपको? उन्होंने LalBahadurShastri की तरफ़ इशारा करते हुए कहा, वो मेरा बेटा है, रेलवे में नौकरी करता है साहब, बहुत दिन हो गए बेटे से मिले, बस एक बार मिला दो। तब सुरक्षा कर्मियों ने रेल मंत्री से जाकर पूछा कि बाहर खड़ी महिला आपको अपना बेटा कहती है, क्या आप उन्हें जानते हैं? क्योंकि वो आपसे मिलना चाहती है। शास्त्री जी ने कहा, हाँ, वो मेरी माँ है। उन्होंने अपनी माँ को मंच पर ही बुलवाया और कुशल क्षेम पूछा। लोग उनके संबोधन का इंतज़ार कर रहे थे क्योंकि वक्त गुजर रहा था। लिहाजा शास्त्री जी ने अपनी माँ से कहा, अम्मा, आप अब घर जाइए, मैं जल्द आऊँगा आपसे मिलने। ये कहकर शास्त्री जी ने माता के पैर छुए। उनकी माँ आशीर्वाद देकर वहाँ से निकल गईं। शास्त्री जी ने संबोधन शुरू कर दिए। लोगों ने पूछा, अपनी माँ को क्यों भेज दिया आपने? शास्त्री जी ने जवाब दिया। उन्होंने कहा कि मेरी माँ ये नहीं जानती कि मैं रेल मंत्री हूँ। वो ये जानती है कि मैं रेलवे का एक छोटा सा कर्मचारी हूँ। मैंने माँ को इसलिए नहीं बताया कि मैं एक रेल मंत्री हूँ क्योंकि माँ अपने मायके रिश्तेदारों, गाँव जवार के लोगों की नौकरी लगवाने के लिए मुझ पर दबाव बनाने लगती, तब मैं क्या करता। मैंने उसलिए नहीं बताया कि कहीं वो रेल मंत्री की माँ होने पर घमंड में ना आ जाए। मैं अपनी माँ से बहुत प्यार करता हूँ, इसलिए उनको बुराइयों से बचाया और रेलवे को भ्रष्टाचार से। गुदड़ी के लाल हमारे प्रिय LalBahadurShastri जी की आज जयंती है। इस कहानी से प्रेरणा लेनी चाहिए हमें आज, क्योंकि यहाँ तो उन्हीं के पार्टी के मंत्री आज हज़ारों करोड़ के मालिक हैं। आज उनकी जयंती पर उन्हें शत शत नमन है। नमस्कार। नमस्कार, मैं हूँ विवेक त्रिपाठी। महान विभूतियों के किस्से।